हे गाइस, बैक हो चुके हैं जी की। तो गाइस एसएससी यानी कि स्टाफ सिलेक्शन कमीशन में एमटीएस यानी कि multi tasking staff non technical staff की जो वैकेंसीज हैं वो निकल चुकी हैं। ऑनलाइन फॉर्म स्टार्ट हो चुके हैं। Selection Process क्या रहेगा, क्वालिफिकेशन क्या रहेगी, कैसे आपको अप्लाई करना है, इंपॉर्टेंट डेट्स क्या हैं एंड Syllabus क्या रहेगा, सब कुछ आपको इन डिटेल इसी वीडियो में डिटेल में बताऊंगा। तो सबसे पहले बात करते हैं MTS Multi Tasking Staff जे जो वैकेंसीज हैं हर साल एसएससी हर साल ये वैकेंसी निकालता है। ऑल इंडिया अप्लाई है, आप इंडिया में किसी भी स्टेट से बिलोंग करते हो, किसी भी स्टेट में रहते हो, आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। क्वालिफिकेशन जो है वो है 10th Pass. अगर आप 10वीं पास हैं तो आप इस पोस्ट के लिए एलिजिबल हैं। तो गाइज सबसे पहले इंपॉर्टेंट डेट्स देख लेते हैं। आज यानी कि 22 अप्रैल 2019 को फॉर्म स्टार्ट हो चुके हैं, लिंक एक्टिव हो चुका है, लिंक आपको दे दिया जाएगा। लास्ट तारीख जो रहेगी वो रहेगी 29 मई 2019। 29 मई 2019 तक आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो। फीस जो जमा करवा सकते हो आप वो 31 मई 2019 तक जमा करवा सकते हो। ओके, उसके बाद बात करते हैं इसका एग्ज़ाम होगा टीयर 1 एंड टीयर 2। टीयर 1 जो आपका होगा वो होगा 2 अगस्त से लेकर 6 सितंबर तक एंड टीयर 2 जो होगा वो डिस्क्रिप्टिव पेपर होगा। इसमें डिस्क्रिप्टिव पेपर होता है वो डिटेल वाइज आपको नेक्स्ट बताऊंगा, वो होगा सत्रह नवंबर 2019 को आपका जे एग्ज़ाम होगा। अब बात करते हैं वैकेंसीज के बारे में। तो गाइस इन्होंने टोटल वैकेंसीज नहीं बताई हुई। अब इन्होंने बताया कि जल्दी ही जे नोटिफिकेशन के जरिए बता देंगे कि इतनी इसकी जो वैकेंसीज है वो कितनी है। ठीक है, तो इसके बारे में अप्रोक्सीमेटली कहा नहीं जा सकता कि कितनी वैकेंसीज हैं, लेकिन दस हज़ार से ऊपर ही वैकेंसीज होंगी, इससे कम नहीं होने वाली। अब बात करते हैं एज लिमिट के बारे में। तो गाइस एज लिमिट जो रहेगी वो रहेगी अठारह से लेकर 25 तक। 18 से 25 साल तक अगर आपकी एज है तो आप जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आप अप्लाई कर सकते हैं। रिलैक्सेशन जो होता है एससी एसटी को 5 साल का आपको पता है, ओबीसी को 3 साल का, फिजिकल हैंडीकैप 10 साल एंड फिजिकल हैंडीकैप ओबीसी 13 साल। जे आप अपना अपना जो है रिलैक्सेशन चेक कर सकते हैं। ओके, उसके बाद एप्लीकेशन फ़ीस की बात करें तो हंड्रेड वन हंड्रेड जो फीस है वो है जनरल कैटेगरी के लिए एंड ओबीसी कैटेगरी के लिए। बाकी जितनी भी कैटेगरीज हैं जैसे विमेन कैंडिडेट्स, अगर विमेन जनरल कैटेगरी से बिलोंग करती हैं तो भी आपको कोई फीस पे नहीं करनी पड़ेगी। उसके बाद SC category, ST, physical handicap, ex serviceman, इन सभी को जो फीस है वो पे नहीं करनी पड़ेगी। सिर्फ जनरल एंड ओबीसी कैटेगरी को हंड्रेड फीस फीस है जो वो पे करनी पड़ेगी। तो इसके एग्जामिनेशन सेंटर की बात करें तो एन डब्ल्यू आर, आप जैसे पंजाब, पंजाब, हरियाणा, उसके बाद चंडीगढ़, जम्मू एंड कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, ठीक है, तो ये जो कैंडिडेट्स होंगे जे एन डब्ल्यू आर में अप्लाई करेंगे, जहाँ के जो आप सेंटर है वो देख सकते हैं चंडीगढ़, हमीरपुर, शिमला, जम्मू, लेह, सांबा, श्रीनगर, अमृतसर पंजाब में, जलंधर पंजाब में, लुधियाना, मोहाली, पटियाला, ये पंजाब में इसके सेंटर हैं। बाकी हर स्टेट में तकरीबन 2 या 3 सेंटर हैं, तो वो आप चेक कर सकते हैं।
अब बात करते हैं इसका Selection Process क्या रहेगा। तो गाइज इसका दो तरह का एग्जाम होगा, टीयर वन होगा, उसके बाद टीयर टू होगा। अगर आपका टीयर वन क्वालिफाई हो जाता है तो आपको टीयर टू के लिए बुलाया जाएगा। टीयर वन में क्या क्या है वो एक बार देख लेते हैं। तो टीयर वन में आपको क्या आएगा, आपको डेट्स पहले ही बता चुका हूँ, दो अगस्त से लेकर छः सितंबर तक आपका जो टीयर वन एग्ज़ाम होगा। इसमें आपको टोटल वन हंड्रेड क्वेश्चंस आपको आएंगे, ठीक है, वन हंड्रेड क्वेश्चंस आपको आएंगे। इसमें चार सब्जेक्ट होंगे, चार सब्जेक्ट्स होंगे। सबसे पहले जनरल इंग्लिश, इसमें गाइस आपको 25 क्वेश्चंस एंड 25 मार्क्स आपको आएंगे। उसके बाद जनरल इंटेलिजेंस की बात करें तो 25, 25 क्वेश्चंस, 25 मार्क्स। उसके बाद न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड, इसमें भी 25 क्वेश्चन एंड 25 मार्क्स होंगे। हैं जनरल अवेयरनेस, इसमें भी 25 क्वेश्चन एंड 25 मार्क्स आपको आएंगे इस एग्जाम में। तो जनरल इंग्लिश में आपको बिल्कुल बेसिक जो इंग्लिश होती है वो आपको पढ़नी है। उसके बाद जनरल इंटेलिजेंस में रीजनिंग, इसमें नॉन वर्बल रीजनिंग ज़्यादा आती है, ठीक है, बैंकिंग जैसी रीजनिंग नहीं आती इसमें, एसएससी जैसी रीजनिंग आएगी, नॉन वर्बल रीजनिंग इसमें ज़्यादा आएगी, तो उस पर आपको ज़्यादा फोकस करना है। उसके बाद नंबर तीन पे है न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड। तो रीजनिंग की बात करूँ तो रीजनिंग इसमें जो आती है बिल्कुल आसान आती है, ट्वेंटी फाइव में से ट्वेंटी फाइव भी अटैम्प्ट्स आप बड़ी आसानी से कर सकते हैं अगर आपकी अच्छी प्रैक्टिस है। उसके बाद न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड की बात करें तो ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन इसके इसमें आएंगे, बिल्कुल बेसिक टेंथ लेवल की जो आपको मैथ्स है वो क्वेश्चन आपको उस एग्जाम में आने वाले हैं। उसके बाद जनरल अवेयरनेस, जनरल अवेयरनेस में साइंस, हिस्ट्री, पॉलिटी, इकोनॉमिक्स, ठीक है, ये क्वेश्चंस आपको आएंगे। एंड साथ ही साथ आपको करंट अफेयर भी आ सकते हैं, पाँच से लेकर दस तक आपको करंट अफेयर्स भी आ सकते हैं। बाकी स्टैटिक Gk पे ज़्यादा फोकस किया जाएगा, ठीक है। इन डिटेल अगर आप चाहते हैं इस पर वीडियो बनाऊं तो कमेंट करके जरूर बताएं, इस पर डिटेल वाइज आपको वीडियो मिल जाएगी। तो गाइस इस एग्जाम के लिए आपको जो टाइम मिलेगा वो मिलेगा नब्बे मिनट्स, नब्बे मिनट्स आपको इस एग्जाम को करने के लिए मिलेंगे। तो ये रहेगा टीयर वन। अगर आपका टीयर वन क्वालिफाई हो जाता है तो आपको टीयर टू के लिए बुलाया जाएगा। इसमें जो नेगेटिव मार्किंग रहेगी वो रहेगी पॉइंट टू फाइव, इसमें नेगेटिव मार्किंग रहेगी, ठीक है। तो उसके बाद टीयर टू की बात करें, अगर आपका टीयर वन क्वालिफाई हो जाता है तो टीयर टू में आपको डिस्क्रिप्टिव पेपर होगा, यानी कि इसमें आपको लिखना होगा, टाइप करना होगा, ठीक है। तो पहले वाला जो पेपर होगा वो ऑनलाइन होगा, जे वाला भी ऑनलाइन ही होगा। तो पेपर टू में आपको क्या आएगा, एक ऐसे आएगा, लेटर आएगा जिसको आपने इंग्लिश में लिखना होगा, and tenth schedule of the constitution, ठीक है। तो इंग्लिश में आपको लिखना होगा ऐसे या फिर लेटर, इसके आपको जो मार्क्स मिलेंगे वो मिलेंगे फिफ्टी। टाइम जो मिलेगा वो आपको तीस मिनट, आधा घंटा आपको इसको करने के लिए मिलेगा, ठीक है। तो जे अगर आपका क्वालिफाई हो जाता है, क्वालिफाई होने के बाद तो गाइज आप इन डिटेल भी देख सकते हैं, इंग्लिश में इन्होंने Syllabus दिया हुआ है, जे Syllabus है आपका, candidates understanding of the basic English आपको मैंने पहले बताया, वो कैब आपकी अच्छी होनी चाहिए, ठीक है, तो जे आपकी अच्छी होनी चाहिए। उसके बाद जनरल इंटेलिजेंस में आप देख सकते हैं क्या क्या आपको आएगा, वेन डायग्राम, ठीक है, जे ब्लड रिलेशन के क्वेश्चंस आपको आएंगे, फिगर क्लासिफिकेशन के क्वेश्चंस आपको आएंगे, नंबर सीरीज के क्वेश्चन आएंगे, नॉन वर्बल रीजनिंग सीरीज के क्वेश्चंस आपको आएंगे। उसके बाद न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड की बात करें तो इसमें आपको आप देख सकते हैं percentage, loss, ratio, proportion, average के क्वेश्चंस आपको आएंगे। तो जे क्वेश्चंस आपको आने वाले हैं इसमें, इसका आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक भी आपको दे दूंगा। तो जनरल अवेयरनेस में आपको पहले बता चुका हूँ, जे जनरल अवेयरनेस में आपको जे क्वेश्चंस आने वाले हैं। ज़्यादा जो फोकस किया जाता है वो साइंस एंड स्टैटिक Gk पर किया जाता है, ठीक है। तो उसके बाद बात करते हैं, तो गाइस अगर आपका प्री भी क्लियर हो गया, यानी कि टीयर वन क्लियर हो गया एंड टीयर टू भी आप अच्छे मार्क्स आ गए, उसके बाद आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुलाया जाएगा, ठीक है। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन अगर आपके डॉक्यूमेंट अच्छे पाए गए हैं तो फिर आपकी फाइनल सिलेक्शन होगी, फाइनल जो लिस्ट है वो अपलोड होगी। तो जे पूरी डिटेल में मैंने आपको बता दिया, आई होप आपको पूरा समझ आ गया होगा। इसके अलावा अगर आपको कोई इंक्वायरी है तो कमेंट करके पूछ सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि ऑनलाइन अप्लाई कैसे करें उस पर भी वीडियो बना सकता हूं, कमेंट करके वो भी बताएं। ओके, पीडीएफ का लिंक आपको दे दिया जाएगा, वेबसाइट का लिंक आपको दे दिया जाएगा। ओके गाइज, आपने मुझे समय दिया उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much.